जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Hdfc bank के बारे में बात करेंगे। आज Hdfc bank के क्वार्टर फोर का रिजल्ट आ गया है। चलिए बोर्ड पर हम लोग देखते हैं कि रिजल्ट कैसा आया है और अगर आप इस बैंक के शेयर होल्डर्स हैं तो अब आपकी आगे की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चलेगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, Hdfc bank का जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया है वो रिजल्ट आज यानी कि सोलह अप्रैल के दिन ही आया है और इस वीडियो में हम लोग स्टैंडअलोन डाटा के बारे में बात करेंगे। देखिए, जब भी कोई बैंक या कंपनी अपने क्वार्टरली रिजल्ट जारी करती है तो रिजल्ट दो प्रकार से जारी किए जाते हैं। एक होता है स्टैंडअलोन डाटा, जिसमें कंपनी या बैंक के जो मेन बिजनेस होता है उसका डाटा जारी किया जाता है, उसे स्टैंडअलोन डाटा कहते हैं। और जो मेन बिजनेस के अलावा बहुत सारे बिजनेसेज होते हैं उनको मिलाकर जब डाटा पेश किया जाता है तो उसे कंसोलिडेशन डाटा कहते हैं। लेकिन चूंकि यह बैंक है तो बैंक के पास तो एक ही बिजनेस होता है, अपना बैंक का बिजनेस, तो इसलिए इसमें सिर्फ स्टैंडअलोन डाटा ही पेश किया गया है। अगर यह कोई कंपनी रहती तो इसमें हम लोग कंसोलिडेशन डाटा के बारे में बात करते हैं, लेकिन यहाँ सिर्फ स्टैंडअलोन डाटा के बारे में बात होगी। और आप जानिए कि इस बार Hdfc bank ने डिविडेंड देने की बात इस क्वार्टरली रिजल्ट में नहीं की है। कंपनी सिर्फ क्वार्टरली क्वार्टर फोर के रिजल्ट जारी की है, डिविडेंड देने की बात नहीं कही है। अब आते हैं हम लोग इस चार्ट पर, आपको समझाता हूं कि ये जो कॉलम बनाया गया है क्वार्टर फोर का जो, जो रिजल्ट आया है उसके लिए बनाया गया है और यह कॉलम पिछले क्वार्टर यानी कि दिसंबर तिमाही का जो रिजल्ट आए थे उसके लिए है। और यह कॉलम जो आप देख रहे हैं पिछले साल के जो क्वार्टर फोर के नतीजे आए थे उससे कंपेरिजन करने के लिए बनाया गया है। अब हम लोग देखेंगे क्वार्टर फोर में जो बैंक का इंटरेस्ट हुआ, देखिए बैंक का मेन कमाई इंटरेस्ट से ही होता है, बैंक लोन देते हैं और उस पर जो ब्याज मिलता है उससे इनका रेवेन्यू जनरेट होता है। तो देखिए जो इंटरेस्ट इस बार बढ़ा है क्वार्टर फोर में तैंतीस लाख चौवालीस हज़ार आठ सौ बहत्तर रुपया इनको इंटरेस्ट मिला है। अगर आप पिछले क्वार्टर में देखेंगे तो यह बत्तीस लाख छियालीस हज़ार आठ सौ पाँच रुपया था, यानी कि यहाँ से देखें तो लगभग दो लाख के आसपास, डेढ़ दो लाख के आसपास इंटरेस्ट बढ़ा है। और अगर पिछले साल के क्वार्टर फोर के रिजल्ट के हिसाब से देखें तो पिछले साल इसको सिर्फ तीस लाख बयालीस हज़ार तीन सौ उनसठ रुपया ही इंटरेस्ट मिला था। तो सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी इंटरेस्ट में बढ़ावा हुआ है। अब अगर रेवेन्यू की बात करें, जिसे इनकम भी कहते हैं, तो देखेंगे क्वार्टर फोर में इकतालीस लाख आठ हज़ार पाँच सौ अठहत्तर रुपये का कंपनी को रेवेन्यू हुआ है। और अगर पिछले क्वार्टर में देखें तो चालीस लाख पैंसठ हज़ार एक सौ साठ रुपया था तथा अगर साल भर पहले की बात करें अड़तीस लाख एक हज़ार सात सौ पचास रुपया था, यानी कि रेवेन्यू भी सालाना स्तर पर और क्वार्टरली स्तर पर बढ़ा है। अब अगर एक्सपेंडिचर की बात करें, देखिए क्वार्टर फोर में इसने अपने अलग अलग कार्यों पर चौबीस लाख बहत्तर हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये खर्च किए हैं, जबकि पिछले क्वार्टर में तेईस लाख सत्तासी हज़ार पाँच सौ पैंसठ रुपये और साल भर पहले देखें तो बाईस लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ तिहत्तर रुपये खर्च किए थे। तो हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे इसका इनकम बढ़ रहा है और इंटरेस्ट भी बढ़ा है, उसी हिसाब से इसने अपने खर्चों को भी बढ़ाया है। लेकिन अच्छी बात यह है कि इसने खर्चे अपने इनकम से अधिक नहीं किया है। जब भी कोई बैंक या कंपनी अपने इनकम से अधिक खर्च करने लगती है तो उसका जो होता है प्रॉफिट कम होने लगता है और लॉसेज बढ़ने लगते हैं। लेकिन यहाँ वैसी बात नहीं है। आप देखेंगे अगर परसेंटेज में नेट एनपीए की बात करें, चूँकि यह बैंक के बारे में डिस्कस कर रहे हैं तो एनपीए का भी डिस्कस करना जरूरी है। बैंक के लिए ये देखना काफ़ी जरूरी होता है कि एनपीए बढ़ा कि कम हुआ। एनपीए किसी भी बैंक का कायदे से कम होना चाहिए तब अच्छा होता है। इस केस में देखेंगे तो यहाँ क्वार्टर फोर में जीरो Zero point three two percent है इसका एनपीए, जबकि पिछले क्वार्टर में देखेंगे तो zero point three seven percent था, यानी कि एनपीए कम हुआ है, जो कि अच्छी बात है। और अगर सालाना स्तर पर देखें तो पिछले साल के क्वार्टर फोर में इसका एनपीए zero point four zero percent था, तो सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी इस बैंक का एनपीए कम हुआ है, जो कि बहुत अच्छा बात है। अब अगर पीएटी यानी कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, जो टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनियों के पास बचता है उसको शुद्ध प्रॉफिट कहते हैं। तो देखिए क्वार्टर फोर में ही हुआ है दस लाख पाँच हज़ार पाँच सौ अठारह रुपया, और जो कि पिछले क्वार्टर में था दस लाख चौंतीस हज़ार दो सौ बीस रुपया। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि क्वार्टरली स्तर पर प्रॉफिट में थोड़ा सा गिरावट हुआ है, जबकि साल भर पहले देखेंगे तो यह रेवेन्यू सॉरी प्रॉफिट हुआ था आठ लाख अठारह हज़ार छः सौ इक्यावन रुपया। तो सालाना स्तर पर अभी इसका प्रॉफिट अधिक है, क्वार्टरली स्तर पर थोड़ा सा गिरावट हुआ है, तो ये कोई खास चिंता की बात नहीं है। क्वार्टरली रिजल्ट तो हर तीन तीन माह पर आते रहते हैं, तो प्रॉफिट कभी ऊपर नीचे होते रहता है। मेन बात यह है कि बैंक का जो इंटरेस्ट है बढ़ा है और एनपीए कम हुआ है, तो ये एक अच्छी खबर है अगर आप इस कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं तो। देखिए HDFC bank और इनकी तमाम अलग अलग जो कंपनियां हैं शानदार हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि इनका बिजनेस मॉडल और इनके काम करने का तरीका, मैनेजमेंट, हर एक चीज़ बेहतर है। अगर आप इस कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं तो बेशक बने रहिए। नया इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, जानकारी पसंद आई होगी। मन में कोई सवाल या कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट में पूछिए। पर्सनली जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद, शुक्रिया।